उत्राखंड से इस वक्की एहम जानकारी मिल पारी है दिली के मुख्य मंत्री अरविंद केजरिवाल का दहरादून दौरा है इस वक्की बड़ी जानकारी 9 अगस्त को अरविंद केजरिवाल दहरादून में आएंगे ये बड़ी जानकारी बता दें कैजरिवाल का ये उत्राखंड का दूसरा दौरा है लगातार विदहन सबाचुनावों को लेकर आम आदमी पार्टी एक्टिव मोड में नजर आ रही है और दहरादून पहुँचकर अब अरविंद कैजरिवाल जो है कारेकरताओं में जोश का काम करेंगे और इसी कड़ी में अरविंद कैजरिवाल एक बार फिर से उत्राखंड के दौरे पर है नौ अगस्त को अरविंद कैजरिवाल उत्राखंड के दौरे पर है और यहां पर आकर तमाम जो कारे करता है उनमें जोश भरने का कहीं न कहीं ये काम करेंगे और हो सक महीने में संभावित उत्राखंड विधान स्भा चुनावों के मद्य नजर इस दोरे के जो तमाम कयास हैं वो अभी से लगाए जा रहे हैं और इसे लेकर यह भी कहा जा रहा है कि इस दोरे पर आकर अडुन के जिरिवाल उत्राखंड के लिए उत्राखंड की जनता के लिए आम आदमी पार्टी के लिए कोई बड़ा ऐलान कर सकते हैं जैसा कि उन्होंने अपने पिछले दौरे के दौरान किया था आपको बता दें इसके पहले भी अगर बात करें तो जुलाई में उत्राखंड पहुंचे थे दिल्ली के मुख्यमंतरी अरविंद केजरिवाल तब राज्यक की जनता से उन्होंने कहा था कि उत्राखंड में अगर आम आदमी पार्टी के सरकार आती है तो 300 यूनिट तक बिजली जो है वो उत्राखंड की जनता को मुफ्त में दी जाएगी अब देखना होगा जब अरविंद केजरिवाल का एक और उत्राखंड का दौरा है तो इस बार क्या कुछ ऐलान जो है वो दिल्ली के सियम अरविंद केजरिवाल करते हैं आने वाले समय में विधान सबाचुनाव होने हैं और उसके लिहाज से सियम फेस का जो खुलासा है वो भी कहीं न कहीं किया जा सकता है दिल्ली के मुख्य मंतरी अरविंद केजरिवाल के द्वारा देहरादून पहुँचकर अरविंद केजरिवाल आमादमी पार्टी के कारिकरताओं में जोश भरेंगे और उत्राखंड के दौरे पर एक बार फिर से पहुँच रहें साल के 360 दिन 24 घंते और 7 दिन हर हालात वाक्यात की हर ख़बर की हर दस्तक को देखने के लिए एनवी न्यूज के यूट्यूब चैनल को करें सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को करें फॉलो उठाइए रिमोर और जुड़िये एनवी न्यूज के साथ टाटास का चैनल नमबर 1927 और एर्टेल चैनल नमबर 356 पर अब एनवी न्यूज जियोटी, मोबी अप, एर्टेल एक्स्ट्रीम ओटी, इंस्टाग्राम, ट्विटर, गूगल प्ले और अप स्टोर पर भी अवेलेबल है एनवी न्यूज, आपके भूलन दावाज, आपकी बाद